Welcome to B N K Justine gaming channel, please subscribe now this channel. And चलिए शुरू करते हैं अब जिसके बारे में आज अपन बात करने जा रहे हैं। Let's start now.
So नमस्कार, good morning, good morning everyone. आज अपन बात करेंगे the correct use of some adjective के बारे में। बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इनमें गलतियां करते हैं। तो आज अपन इनमें प्रत्येक अपन है जो कपल वाइज इनको लेंगे, दो दो जोड़े में लेंगे इनको, या फिर एक एक जोड़े में जिसे अपन कह लें क्या उनको है अपन तरीके से एकदम एक सोल्व करने वाले हैं दोस्तों, ताकि भविष्य में कभी भी तुम्हारे साथ ये प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर इस वीडियो में सीख गए तो इससे आसानी से इससे आसानी से आपको कोई भी नहीं समझा पाएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी के। इंग्लिश से संबंधित ऐसी ही जानकारी के लिए मैं हमेशा वीडियो डालता रहता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आने वाली वीडियो आपके लिए कहीं ना कहीं तो हेल्पफुल होने ही वाली है दोस्तों। Thank you. Start. Some and any की बात करते हैं अपन, सम और एनी। अब देखिए यहाँ पर सम और एनी में मैं जो बोल रहा हूँ थोड़ा सा ध्यान से सुनना दोस्तों। टू एक्सप्रेस क्वांटिटी, क्वांटिटी मतलब होता है मात्रा, मात्रा और degree. Some is used normally in affirmative sentence. कोई भी मात्रा हो गई या फिर डिग्री हो गई जिसको अपन नॉर्मली अफर्मेटिव सेंटेंस में दर्शाते हैं वो होता है सम का प्रयोग होता है। ठीक है, सम का प्रयोग अपन वहाँ पर करेंगे जहाँ पर अपने को मात्रा बतानी होती है किसी की भी, या फिर है जो डिग्री बतानी होती है, उसको मात्रात्मक तरीका अपने को उसको बताना होता है। और वो सेंटेंस भी कैसा हो अपना, अफर्मेटिव सेंटेंस हो अपना, जैसा कि मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ। अफर्मेटिव एक प्रकार से सकारात्मक पॉजिटिव सेंटेंस होना चाहिए, वहाँ पर अपन सम का प्रयोग करेंगे दोस्तों। तो सम वाली तो दिक्कत खत्म। सम का प्रयोग अपन है जो क्वांटिटी दर्शाएंगे और जो सेंटेंस होगा वो अफर्मेटिव सेंटेंस होगा। अब अपन बात करते हैं एनी इन नेगेटिव और इंटरगेटिव सेंटेंस। जो एनी का जो प्रयोग होगा वो भी क्वांटिटी और डिग्री के दर्शाने के लिए होगा, लेकिन वो जो होगा वो किसके लिए होगा, नेगेटिव सेंटेंस के लिए और इंटरगेटिव सेंटेंस के लिए, नकारात्मक वाक्यों के लिए और जो है नेगेटिव सेंटेंसेस के लिए और इंटरगेटिव सेंटेंस के लिए, प्रश्नवाचक वाक्यों के लिए। तो यहाँ तक तो बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं होगी आ, दोनों की। आ, अब देखिए अपन इसका एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझते हैं कि जब भी बात आती है इनकी। अब मैं एग्जाम्पल आपको बताता हूँ, ध्यान देना दोस्तों। I will buy some mangoes, मैं है जो कुछ सम कुछ मैं कुछ मैंगो खरीदूंगा। अब यहाँ पर अपना सेंटेंस अफर्मेटिव है इसलिए अपन यहाँ पर सम का प्रयोग कर लिया। I will not buy any mangoes, तो यहाँ पर अपना नोट आ रहा है तो इसलिए अपन यहाँ पर एनी का प्रयोग कर लिया। Have you bought any mangoes, यहाँ पर अपना क्वेश्चन मार्क आ रहा है या फिर have has है आगे आ रहा है, तो इस प्रकार से अपन यहाँ पर एनी का प्रयोग कर लिया है दोस्तों। तो अभी तक अपन ने सीखा कि सम और Any ka prayog जो है, अगर सम जो होता है अफर्मेटिव सेंटेंस में क्वांटिटी और डिग्री बताने के लिए होता है, और उसके बाद जो है Any ka prayog अपन नेगेटिव और इंटरगेटिव में डिग्री और क्वांटिटी बताने के लिए करते हैं। लेकिन ट्विस्ट अब है, देखिए ट्विस्ट क्या है दोस्तों, ट्विस्ट में ये है दोस्तों, आगे देखिए, but any can be used after in an affirmative, लेकिन जो Any होता है वो अफर्मेटिव सेंटेंस में भी आफ्टर यूज किया जाता है एक प्रकार से। जैसे कि but any can be used after if in affirmative sentence, लेकिन जो Any है कैन बी यूज्ड, यूज किया जाता है आफ्टर, किसके बाद, इन अफर्मेटिव सेंटेंस के बाद यूज किया जाता है। तो ध्यान देना, अफर्मेटिव सेंटेंस के बाद दिया जाता है वो, ठीक है, आफ्टर आ रहा है तो बाद में दिया जाता है, ना कि अफर्मेटिव सेंटेंस में। तो देखिए आगे आ, बात करते हैं अपन एग्जाम्पल की। Some is used if you need any money, if you need any money, तो यहाँ पर देखिए इफ आफ्टर इफ, इफ के बाद की तो बात है दोस्तों, ठीक है। If you need any money I will help you, तो देखिए यहाँ पर इफ आ रहा है और अफर्मेटिव सेंटेंस है, तो यहाँ पर भी अपन है जो आ, Any ka prayog कर सकते हैं दोस्तों। अब देखिए सम का जो प्रयोग रहेगा, some is used in question which are really offers और रिक्वेस्ट, जो ऑफर और रिक्वेस्ट की बात करता हो तो वहाँ, और which expect the answer yes, और जिनकी अपन आशा करते हो कि उनका जवाब जो होगा वो 99% यस में ही होगा, तो वहाँ पर अपन बात करेंगे, तो वहाँ पर जो होगा वो एक प्रकार से सम का यूज़ वहाँ पर होने वाला है दोस्तों। क्यों होगा, किस प्रकार होगा, अपन है ये समझते हैं। यहाँ पर देखिए, आइए स्क्रीन पे ध्यान दीजिए। देखिए, will you have some ice cream, ये ऑफर कर रहा है कि क्या आपके पास कुछ आइसक्रीम्स हैं, तो ये ऑफर कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पर अपन सम का प्रयोग करेंगे दोस्तों। Could you lend me some money, क्या तुम मुझे कुछ रुपए उधार दोगे, ये रिक्वेस्ट कर रहा है, तो यहाँ पर अपन ने सम का प्रयोग किया। Did you buy some clothes, क्या आई एक्सपेक्ट यू डिड, कि मैं तुमसे एक्सपेक्ट रखता हूँ या फिर आशा उम्मीद रखता हूँ कि did you buy some cloth, कि तुम कुछ कपड़े खरीदोगे। तो इस प्रकार अपन ऑफर्स और रिक्वेस्ट के लिए हैं जो आ, सम, सम का यूज़ कर सकते हैं क्वेश्चंस में, ठीक है, विच एक्सपेक्ट द यस, लेकिन उनका आंसर जो है यस होना चाहिए। बट Any का यूज़ है जो अपन इफ़ के बाद भी अफर्मेटिव सेंटेंस में कर देते हैं दोस्तों। तो धन्यवाद दोस्तों, जो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और है जो आगे आने वाली वीडियो को भी देखना, उसमें अपन पढ़ेंगे ईच एंड एवरी के बारे में दोस्तों। फिर उसके बाद है लिटिल, लिटिल द लिटिल के बारे में, few the few, few a few the few के बारे में, पूरा का पूरा जो करेक्ट एडजेक्टिव के जो यूजेज है वो मैं आपको सिखाने वाला हूँ दोस्तों। ऐसे ही पाँच पाँच मिनट में आपको मैं सिखाता रहूँगा दोस्तों। Thank you.